सर्वनाम। सर्वनाम यानी अंग्रेजी में प्रोनाउन। प्रोनाउन। सर्वनाम क्या है? हम लोग बहुत पहले से पढ़ते आ रहे हैं। सर्वनाम वे शब्द जो संज्ञा के बदले में उसको इंगित करने के लिए प्रयोग में आते हैं। संज्ञा के बदले में संज्ञा को इंगित करने के लिए, संज्ञा को ही बताने के लिए प्रयोग में आते हैं। उदाहरण के लिए, राम बाजार गया, वह जल्दी आ जाएगा। राम के बदले मैंने दूसरी बार क्या शब्द का उपयोग किया? वह। तो वह जो है वो सर्वनाम है। राम बाजार गया, राम जल्दी आ जाएगा। बार बार राम ना बोल करके पहली बार संज्ञा और दूसरी बार उसके बदले में। तो सर्वनाम संज्ञा के बदले में, संज्ञा के लिए उपयोग किए जाने वाला शब्द। अंग्रेजी में उसे प्रोनाउन कहते हैं। हम प्रोनाउन का अर्थ थोड़ा समझ लें, नाउन और प्रो नाउन, उसके पहले प्रो लगा। प्रो यानी के बदले। के बदले का मैंने अर्थ प्रो बताया। वैसे प्रो का कुछ और अर्थ भी है। प्रो मतलब के पक्ष में। I am pro Gandhi, मेरा झुकाव गांधी की ओर है। I am anti communist, मेरा, मैं कम्युनिज्म के खिलाफ हूँ। तो प्रो का उल्टा हुआ एंटी। प्रो यानी झुकाव होना, एंटी मने उसके विरोध में होना। एक तो ये अर्थ हुआ। दूसरा अर्थ प्रो का जो यहाँ पर है वह है के बदले, यानी संज्ञा के बदले, प्रो नाउन संज्ञा के बदले। तो के ब-, यहाँ पर अर्थ ले रहे हैं के बदले। उदाहरण के लिए हम बोलते हैं pro vice chancellor. Vice chancellor यानी विश्वविद्यालय के जो उपकुलपति होते हैं उनको वाइस चांसलर बोलते हैं। प्रो वाइस चांसलर यानी वाइस चांसलर के बदले में काम करने वाले। Pro tem speaker, pro tem speaker Lok Sabha या विधानसभा में जब सभी सदस्य बिल्कुल नई लोकसभा के लिए चुन के आते हैं, बिल्कुल नई लोकसभा के लिए, तो उस नई लोकसभा का जब पहले दिन उसकी बैठक होती है तो 545 सदस्य लोकसभा में रहते हैं। ये 545 सदस्यों की बैठक को संचालित कौन करेगा पहले दिन? सभी तो सांसद हैं, तो अध्यक्ष तो अभी कोई है नहीं। तो अध्यक्ष के चुनाव के पहले उन 545 लोगों में जो सबसे सीनियर रहता है, जो सबसे लंबे काल तक लोकसभा में जिसने सेवा दी है सांसद के नाते, उसे अपने आप उस दिन अध्यक्ष बना दिया जाता है, उस दिन का अध्यक्ष, यानी वह केवल उस दिन के लिए रहता है। अध्यक्ष, परमानेंट अध्यक्ष के बदले एक टेम्पररी अध्यक्ष केवल एक दिन के लिए, जो उस दिन के कार्य को संचालित करता है और अध्यक्ष का, परमानेंट अध्यक्ष का, स्थायी अध्यक्ष का चुनाव करवाता है, तो वो टेम्पररी स्पीकर रहता है। और pro temporary speaker, pro tem speaker मतलब स्पीकर के बदले में अस्थायी स्पीकर का कार्य करने वाला। तो प्रो का अर्थ यहाँ हो गया के बदले। तो सर्वनाम अंग्रेजी में उसे प्रोनाउन कहते हैं। प्रोनाउन मतलब नाउन के बदले में आने वाला शब्द। ये तो हो गई उसकी व्युत्पत्ति, शब्द की व्युत्पत्ति कि प्रोनाउन शब्द कैसे बना। अब प्रोनाउन के हमने कुछ प्रोनाउन के हमने कुछ नियम सीखे, प्रोनाउन बनाने के, प्रोनाउन के उपयोग के। चलिए अब हम और उनके उपयोगों को जानते हैं, उसकी बारीकियों पे और चलते हैं, गहराई में और जाते हैं। उनके नियमों की जब हम बात कर रहे थे कुछ देर पहले, तो अब हम आते हैं अगले नियम पर कि बाद में आने वाली संज्ञा या सर्वनाम, बाद में आने वाली संज्ञा या सर्वनाम पर बल देने के लिए इट का उपयोग होता है। मैं इट की बात करूंगा सबसे पहले, क्योंकि कुछ देर पहले मैंने न्यूटर जेंडर के रूप में इट के बारे में आपको बताया है। इट जो है न्यूटर जेंडर है, और न्यूटर क्या है? N E U T R E, नपुंसक लिंग। न वो पुल्लिंग है न स्त्रीलिंग है, और सामान्यतया निर्जीव वस्तुओं के लिए इसका उपयोग होता है। तो यहाँ इट के उपयोग के बारे में जो नियम है वो है संज्ञा बाद में आने वाली संज्ञा। यदि दो तीन संज्ञाएं हैं तो सबसे आखिरी में जो संज्ञा आई या सर्वनाम आया उसके बदले यूज करते हैं। जैसे it was you who began the quarrel, it was you who began the quarrel. It किसके लिए आया है? यू के लिए। It was you, you were you, you के लिए हमने इट का उपयोग किया, क्योंकि दो बार यू यू का उपयोग ठीक नहीं है। It was you who began the quarrel.
It was I who first protested. It was I who first protested. देखिए इट से वाक्य शुरू हो रहा है और जब इट से वाक्य शुरू होता है तो वो इट जो है किसी संज्ञा, बाद में आने वाली संज्ञा है सर्वनाम के लिए। बाद में कौन सी संज्ञा आ रही है यहाँ पर? पहले वाक्य में आई you, it was you. दूसरे वाक्य में आई it was I. तीसरे वाक्य में हम देखें it was Delhi, it was Delhi या it was at Delhi that treaty was signed. It was at Delhi that treaty was signed. Delhi के बदले पहले क्या ले लिया हमने? एक सर्वनाम। कौन सा? It, neuter gender. उसी प्रकार अगला है व्यक्ति से संबंध न रखने वाले भाववाचक जो होते हैं, भाववाचक, भाववाचक क्रिया के अनिश्चित कर्ता, जिसे हम इनडेफिनिट नॉमिनेशन, इनडेफिनिट, इनडेफिनिट हम केस कहते हैं, नॉमिनेटिव केस, उसके लिए भी उपयोग होता है। नॉमिनेटिव केस क्या है, इसकी चर्चा मैं पूर्व में कर चुका हूँ। डेफिनेट इनडेफिनिट की चर्चा मैं पूर्व में कर चुका हूँ, कृपया उसको फिर से रेफर करें और अपने को स्पष्ट करें कि भाववाचक क्या है। भाववाचक क्रिया व्यक्ति से संबंध न रखने वाले, उसके लिए भी हम उपयोग करते हैं। जैसे it rains, क्रिया है, रेन क्या है? टू रेन मतलब पानी गिरना, वर्षा होना, बरसात होना। It rains, it is raining, पानी गिर रहा है। It is भाववाचक संज्ञा। उसी प्रकार it shows that you are unhappy, it shows that you are unhappy, इससे मालूम होता है कि तुम नाखुश हो। It shows that you are unhappy, इससे मालूम होता है कि तुम नाखुश हो। तो इट का उपयोग देखिए किस प्रकार हो रहा है। ऐसे ही यहाँ जो हमने उपयोग किया it rains और it shows, यहाँ इट सर्वनाम किसी संज्ञा के स्थान पे प्रयुक्त नहीं हुआ है। आप देखेंगे यहाँ संज्ञा नहीं है, रेन्स क्रिया हो गई, शोज क्रिया हो गया, it snows भी बोले, पानी बर्फ गिरता है, it snows, it snows in Shimla during winter, Shimla में ठंड में बर्फ गिरती है। It snows, to snow माने बर्फ गिरना। तो यहाँ पे संज्ञा कहाँ है?
तो यहाँ की यहाँ जो इट सर्वनाम है वो संज्ञा के बदले उसका उपयोग नहीं हुआ है, यदि कर्ता की पूर्ति की जा सकती है। अतः इसे हम क्या कह सकते हैं? रेन्स का तात्पर्य है the rain rains, the snow snows, the thunder thunders. यही तो है ना, the thunder क्या करता है? थंडर्स। तो हम द थंडर थंडर्स ना बोल करके हम क्या बोलते हैं? It thunders. The snow snows, बर्फ गिर रही है तो बर्फ बर्फ बन रही है। दो बार बर्फ ना बोल करके हम बोलते हैं it snows, यानी क्रिया बना लिया। ऐसे ही जो पहला वाला मैंने वाक्य बताया, it rains, rain rains, मतलब क्या हुआ? The rain rains, the rain, rain जो है वो रेन ही करेगा, पानी ही गिरेगा, इसलिए हम उसको एक ही बार में इट उपयोग के साथ एक रेन को हटा देते हैं। ऐसे जो प्रयुक्त होने वाला इट जो है इस तरीके से जिसको हम उपयोग करते हैं, it rains, it snows, it shows, it thunders, ये भाववाचक सर्वनाम कहलाते हैं, इम्पर्सनल, इम्पर्सनल। साथ ही यहाँ क्रिया भी जो है वो भाववाचक है, स्नोज, थंडर्स। सो इस प्रकार ये हमने अगला उपयोग इट का जाना कि इट का उपयोग हम भाववाचक सर्वनाम के रूप में कैसे करते हैं। उसके बाद हम इट का उपयोग अगला जो बिंदु है वो मौसम या समय के बारे में भी करते हैं। It is seven o'clock बोलते हैं ना, it is seven o'clock, अभी सात बजा है। तो इट किसके बदले आया है? सेवन ओ क्लॉक के बदले। दो, दो बार बोलने के बदले एक ही बार बोल दिया, it is seven o'clock. अभी सात बजे सात बजा है, ऐसा बोलना है। अभी सात बजे सात बजा है, अभी ठंड में ठंड है, तो ऐसा दो बार ना करके it is winter, it is seven o'clock, it is fine, ये अच्छा है, सब ठीक है, it's fine, नहीं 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 सब ठीक है। इट का उपयोग कैसे हो रहा है? तो मौसम या समय के लिए भी करते हैं। अगला देखिए, संज्ञा के स्थान पर पर्सनल प्रोनाउन का उपयोग करते हैं, ये तो आप जानते हैं। संज्ञा के स्थान पर पर्सनल प्रोनाउन, जो पहला रूल था उसको यहाँ मैं बता रहा हूं कि संज्ञा के स्थान पर उसका प्रयोग करते हैं, और इसलिए वचन, लिंग और पुरुष भी उसी संज्ञा का होना चाहिए जिसके स्थान पर इसका उपयोग हुआ है।
ये ख्याल रखेंगे। वचन, एक वचन, बहुवचन, संज्ञा यदि एक वचन है तो सर्वनाम भी एक वचन होगा। संज्ञा यदि बहुवचन है तो सर्वनाम भी बहुवचन होगा। संज्ञा यदि स्त्रीलिंग है तो सर्वनाम भी स्त्रीलिंग होगा। संज्ञा यदि पुल्लिंग है तो सर्वनाम भी पुल्लिंग होगा। संज्ञा यदि फ़र्स्ट पर्सन में है तो सर्वनाम भी फ़र्स्ट पर्सन, संज्ञा सेकंड पर्सन में तो सर्वनाम थर्ड सेकंड पर्सन या थर्ड पर्सन में संज्ञा तो सर्वनाम भी थर्ड पर्सन। उदाहरण के लिए, Ram is a kind boy. Ram is a kind boy. Ram क्या है? एक वचन है। जेंडर क्या है? मैस्कुलिन। आगे यदि मेरे को वाक्य बनाना है, राम एक अच्छा लड़का है, राम ने अपनी साइकिल गोविंद को दी है, तो Ram is a kind boy, Ram has given his cycle to Govind. दो बार राम के बदले अब हम क्या यूज करेंगे? इट तो कर नहीं सकते क्योंकि ये जीवित प्राणी है, सजीव है। तो और एक वचन है तो एक वचन के लिए क्या सर्वनाम है? ही है या शी है? और राम स्त्रीलिंग है कि पुल्लिंग है? राम है पुल्लिंग। पुल्लिंग के लिए अंग्रेजी में ही का उपयोग होता है, तो हम क्या बोलेंगे? Ram is a kind boy. Ram एक अच्छा लड़का है, दयालु लड़का है। He has given his cycle. He has, he याद रखेंगे ही आएगा। जैसा एक वचन वैसा ही उसका सर्वनाम एक वचन, संज्ञा बहुवचन तो सर्वनाम बहुवचन। अगला देखिए, Sita helps her mother. Sita does her lesson also. Sita helps her mother. Sita does her lessons also. वो अपनी पढ़ाई भी करती है। वो शब्द के लिए क्या आता है अंग्रेजी में? ही या शी. अब सीता लड़की का नाम है कि लड़के का नाम? लड़की का नाम, तो यहाँ पे ही आएगा कि she. She. Sita helps her mother. She also does her lesson. यहाँ शी आया। अगला वाक्य देखिए, those beggars are idle. Those मतलब वे, बहुवचन, दिस नहीं, दोज दूर में जो है, दूर के लिए दोज का उपयोग होता है, पास के लिए दीस का उपयोग होता है। पास में यदि हैं तो these beggars और those beggars, beggars यानी भिखारी, बेगर्स यानी भिखारी। Those beggars are idle. Idle मतलब निकम्मे, बेगार, बेकाम, अलाल।
Those beggars are idle, खाली हैं। ये भिखारी सब खाली हैं, निकम्मे हैं। वो भिखारी, और वो का मतलब बहुवचन है। उन्हें काम करना चाहिए। ये भिखारी सब खाली हैं, उन्हें काम करना चाहिए। तो उन्हें एक भिखारी के लिए है कि बहुत सारे भिखारियों के लिए है? बहुत सारे भिखारियों के लिए है। तो हम बोलेंगे those beggars are idle, they must work. He का बहुवचन क्या हो गया? दे, दे मस्ट वर्क, उन्हें काम करना चाहिए। दूसरे शब्दों में संज्ञा जिस रूप में है सर्वनाम भी उसी का रूप लेगा। लिंग, वचन और उसके साथ ही लिंग, वचन और नंबर, पर्सन। लिंग, वचन और पर्सन दोनों में मिलान होना चाहिए। संज्ञा एक वचन तो सर्वनाम एक वचन, संज्ञा स्त्रीलिंग तो सर्वनाम स्त्रीलिंग, संज्ञा बहुवचन तो सर्वनाम बहुवचन, संज्ञा यदि फर्स्ट पर्सन तो सर्वनाम फर्स्ट पर्सन, राइट। अब हम ये नियम आप समझ गए, बहुत सरल है लेकिन बहुत महत्वपूर्ण है। तालमेल जानने, तालमेल होना चाहिए संज्ञा और सर्वनाम के बीच में। अब हम अगला बिंदु देखते हैं। जब कोई सर्वनाम कलेक्टिव, जब कोई सर्वनाम कलेक्टिव नाउन के स्थान पर उसका प्रयोग होता है तो वह न्यूटर जेंडर में होगा। यदि कोई सर्वनाम, देखिए, यदि कोई सर्वनाम कलेक्टिव नाउन में, समूहवाचक संज्ञा में उसका उपयोग होता है तो वह न्यूटर जेंडर में होगा। क्या वह मतलब सर्वनाम न्यूटर जेंडर में होगा। न्यूटर जेंडर में होने का क्या अर्थ है? यदि समूहवाचक पूरे समूह या समुदाय को बताता है तो न्यूटर जेंडर में होगा। उदाहरण के लिए आर्मी, आर्मी एक समूह है, किनका समूह? सिपाहियों का, और संज्ञा है समूहवाचक संज्ञा। तो यदि मैं वाक्य बनाऊं, the army suffered its worst defeat, the army suffered its worst defeat. Suffer करना मतलब हताहत होना। आर्मी सबसे ज्यादा हताहत हुई। कब? Army suffered its worst defeat, सबसे ज्यादा बड़ी पराजय आर्मी को मिली।
तो इट्स किसके लिए है? आर्मी के लिए। Army suffered army's worst defeat, army suffered the worst defeat of the army. Bar bar army बोलने के बदले इट्स बोला गया है। वो इट्स किसके लिए? आर्मी के लिए। आर्मी सजीव है कि निर्जीव है? वैसे देखा जाए तो वो सजीव लोगों से बनी हुई है, लेकिन जब समूहवाचक है तो एक निर्जीव के रूप में उसको मानते हुए इट्स लगाया गया है, neuter gender. The fleet will reach its destination in two days. The fleet will reach its destination in two days. F L double E T. Fleet किसको बोलते हैं? जहाज़ों के झुंड को। पानी जहाज़ों के झुंड को फ्लीट बोलते हैं, जहाज़ों के समुदाय को। वहाँ भी इट्स आएगा। Similarly after a few minutes the jury gave its verdict. Verdict मतलब निर्णय, वर्डिक्ट माने निर्णय, ज्यूरी मतलब जजों का दल, जजों की टीम, जज लोगों की, न्यायाधीशों की टीम को क्या बोलते हैं? Jury. After few minutes the jury gave his verdict नहीं, their verdict नहीं, एक से ज़्यादा हैं, सजीव हैं तो देयर बोला जाए नहीं। ज्यूरी में कई लोग रहते हैं, एक से ज़्यादा रहते हैं, तो इसका मतलब ये नहीं कि बहुवचन बना दिया जाए। ज्यूरी में सब पुरुष हैं, इसका मतलब ये नहीं कि उसे पुल्लिंग के रूप में देखा जाए, नहीं। ज्यूरी एक समुदाय हो गया। किनका समुदाय? न्यायाधीशों का। और जब समुदाय होता है, कलेक्टिव नाउन होता है, तो वो क्या बन जाता है? Neuter gender. Collective noun neuter gender हो जाता है, राइट। तो यहाँ पर आ जाएगा after a few minutes the jury gave its verdict, its verdict, right. Next, यदि समूहवाचक संज्ञा पूरे समूह के व्यक्तियों का अलग से बोध कराए तो सर्वनाम बहुवचन में होगा। यदि समूहवाचक संज्ञा पूरे समूह के व्यक्तियों का अलग से बोध कराए तो सर्वनाम जो है वो बहुवचन में हो जाएगा। जैसे सर्वनाम यहाँ जूरी के लिए इट्स यूज किया, वहाँ पे हमने एक सिंगल ग्रुप के लिए, लेकिन यदि हम जूरी को एक अलग से बोध कराएँ तो वहाँ पर अलग से बोध कैसे होता है पहले तो ये जान लें। जूरी में पाँच जज हैं, मान लीजिए तीन जज ने एक निर्णय दिया, दो जज ने एक निर्णय दिया, तीन जजों का ओपिनियन एक है, दो जजों का ओपिनियन एक है, तो अब क्या होगा? जूरी डिवाइड है, बटी हुई है, दो अलग अलग समूह हो गए, एक समूह के अंदर दो अलग अलग समूह हो गए निर्णय के आधार पे, तब हम बोलेंगे द ज्यूरी वेयर, वॉज नहीं, वॉज एक वचन में आता है, वर बहुवचन के लिए। तो पहली बात तो हो गया वेयर, और फिर उसके बाद the jury were divided in its opinion नहीं, एक का ओपिनियन नहीं है, पाँच लोगों का ओपिनियन है और अलग अलग ओपिनियन है, अलग अलग उनके निष्कर्ष हैं। ओपिनियन माने विचार, निष्कर्ष, विचार। तो the jury were divided in its का बहुवचन क्या होता है? इट्स का बहुवचन देयर, उनका और उनके। The jury were divided in their opinions, बहुवचन हो गया क्योंकि वहाँ पे अलग अलग जूरी दिख रही है, एक समुदाय के होते हुए भी विभाजित है। The committee decided the matter without leaving their seats. हम कमेटी के सदस्यों की बात कर रहे हैं, अपनी सीट छोड़े बिना कमेटी के सदस्यों ने निर्णय ले लिया। कमेटी के सदस्यों ने, तो देयर सीट आएगा, इट्स सीट नहीं। कमेटी की एक सीट नहीं होती। हम किसकी बात कर रहे हैं? कमेटी के सदस्यों के कुर्सियों की बात कर रहे हैं। तो जब उसके अंदर के बहुवचन के बारे में ज़्यादा जोर है तो फिर वहाँ बहुवचन ही आएगा, सर्वनाम भी बहुवचन ही आएगा। Their seats, the jury were divided in their opinion, the committee decided the matter without leaving their seat. अगला बिंदु, जब दो या दो से अधिक, दो या दो से अधिक एक वचन संज्ञाएँ एंड से जोड़ी जाएँ, राम एंड श्याम, तो क्या होता है? उनके लिए बहुवचन सर्वनाम आ जाता है। एंड से यदि जोड़े हैं तो बहुवचन आ जाता है। उदाहरण के एंड में बड़ा सरल है ये और स्पष्ट कर रहे हैं आपको, Ram and Hari work hard, they are brothers. Ram and Shyam work hard, they are brothers. बड़ा सिंपल नियम है, दो या दो से ज़्यादा संज्ञाएँ हों तो बहुवचन होगा। Ram, Sita and Savitri are tired, थक गए हैं, they are sleeping. Sita and Savitri are tired, they are sleeping. तो देखिए दे हो रहा है, इट नहीं है, और आर हो रहा है क्यों? बहुवचन, क्योंकि राम एंड सीता एंड से जुड़ा हुआ है। किंतु जब दो संज्ञाएँ दो एक वचन संज्ञाएँ एंड से जोड़ी जाएँ और एक ही वस्तु को सूचित करें तो सर्वनाम भी एक वचन होगा। कैसे? बहुत सरल है। दो संज्ञाएँ एंड से जोड़ी जाएँ, लेकिन वो दोनों संज्ञाएँ एक ही व्यक्ति को बताती हैं तो सर्वनाम भी एक ही होगा क्योंकि व्यक्ति एक है। ऐसा होता है क्या? ऐसी स्थिति बताइए जब दो व्यक्ति, दो संज्ञाएँ एक ही व्यक्ति के लिए हों। The secretary and treasurer, एक स्कूल में सामान्यतः प्रिंसिपल ही स्कूल की मैनेजिंग कमेटी का सेक्रेटरी होता है। आप जानते होंगे एक स्कूल में जो स्कूल चलाने वाली संस्था होती है, उस संस्था में प्रिंसिपल ही सेक्रेटरी भी होता है। तो वो एक ही व्यक्ति है, प्रिंसिपल और सेक्रेटरी एक ही व्यक्ति। तो principal and secretary is sitting in the room, principal and secretary is not doing his duty. The principal and secretary is not doing his duty. यहाँ पे यदि मैं हिज लगा दिया, इसका मतलब स्पष्ट हो गया कि प्रिंसिपल और सेक्रेटरी एक ही व्यक्ति हैं। और यदि मैं आर लगा देता हूं तो क्या मतलब होगा? प्रिंसिपल कोई है, सेक्रेटरी कोई और है, दो संज्ञाएं दो अलग-अलग व्यक्तियों के लिए हैं। ये अर्थ हुआ इसका। पर यदि एक ही व्यक्ति कर रहा हो तो हम क्या बोलेंगे? उसे एक वचन सर्वनाम के रूप में लेंगे। नेक्स्ट, जब दो संज्ञाएं ए एंड से जोड़ी जाएं, दो एक वचन संज्ञा एंड से जोड़ी जाएं और उसके पहले ईच या एवरी आए तो सर्वनाम भी एक वचन होगा। यहां पर बहुत लोग गलती करते हैं, इस बात को सुनिए, क्योंकि वो क्या होता है, दो संज्ञाएं आ गई, जब दो संज्ञाएं आई तो दिमाग में ऐसा आता है कि ये तो बहुवचन हो गया, तो इट के बदले हम क्या उपयोग करते हैं, देयर या दे, ऐसा उपयोग करते हैं। वो गलत है। ध्यान से देखिए, यदि उन दो संज्ञाओं के पहले ईच या एवरी आया है, ईच या एवरी शब्द आया है तो सर्वनाम एक वचन होगा, क्योंकि ईच मतलब दोनों को लेकर एक बार ईच कहा गया है। Every soldier and every sailor was in his place. Her sailor, sailor मतलब नाविक, और हर सैनिक अपनी जगह पर था।
अपनी जगह पर थे नहीं बोलेंगे, था। हिंदी में भी आप देखिए, हर नाविक और हर फौजी अपनी जगह पर था, तो वो एक वचन हुआ ना। तो अंग्रेजी में भी यही एक वचन होगा। इसका मतलब एवरी या each, each soldier and each sailor, each student and each teacher, every student and every teacher must do his duty. His एक वचन। क्यों? क्योंकि एवरी या ईच लगा हुआ है नाउन के पहले, संज्ञा के पहले। तो यदि संज्ञा एक वचन है, एक वचन संज्ञाएँ हैं और एंड से जुड़ा है तो वो एक, और एवरी एवरी लगा हुआ है या ईच ईच लगा हुआ है तो एक वचन होगा। अब एक थोड़ा सा मैं कहूँगा, कठिन तो नहीं पर थोड़ा सा आ, क्लिष्ट रूप में, जब दो या अधिक एक वचन संज्ञाएँ हों जिसे हम आइदर और या नाइदर नॉर से जोड़ते हैं, जिसे हम आइदर और या नाइदर नॉर से जोड़ते हैं तो क्या होता है? आइदर और मतलब क्या होता है, पहले तो ये जान लें। आइदर और और, आइदर मोहन और राम will come, या तो मोहन या राम आएँगे। अभी मैं सर्वनाम की चर्चा नहीं कर रहा हूं, अभी मैं केवल आपको आइदर और और का उपयोग बता रहा हूं। या तो राम आएगा या श्याम आएगा, या तो मैं जाऊंगा या तुम जाओगे, या तो बहुत गर्मी होगी या जम के पानी गिरेगा। तो ये या तो या तो जो शब्द है उसके लिए अंग्रेजी में क्या है? आइदर और, और मने या, और आइदर मतलब भरिया। या तो पानी गिरेगा या बिजली कड़केगी, या तुम आओगे या तुम नहीं आओगे। आइदर you will come और you will not come. ये तो हो गया आइदर और। अब नाइदर नॉर क्या है? ना तुम आओगे ना वो आएगा, ना मोहन आएगा ना सोहन आएगा। मैं किसी को भी नहीं चाहता कोई आए। ना राम सोएगा ना श्याम सोएगा। इस बैट से ना तो तुम खेलोगे ना तुम खेलोगे, ये वाली कार ना तुम चलाओगे ना तुम चलाओगे। तो ना तुम ना तुम, ना वो ना वो, ना ना दो बार यदि आता है तो उसके लिए neither nor, neither you nor he will come.
मैं पुनः दोहरा दूं, अभी सर्वनाम की चर्चा नहीं कर रहा हूं मैं, अभी केवल आपको आइदर और और नाइदर नॉर का उपयोग बता रहा हूं। आइदर और मतलब या तो या तो, नाइदर नॉर मतलब ना वो ना ना, नाइदर नॉर मतलब ना ना, ना तो मोहन आएगा ना सोहन आएगा, ना ही मोहन जाएगा ना सोहन जाएगा। दोनों चले जाते हैं, पापा हम लोग बम्बई, ना ना मोहन जाएगा ना सोहन जाएगा, तुम लोग झगड़ रहे हो, दोनों ही नहीं जाओगे। Neither Mohan nor Sohan will go. अब हम इसके उपयोग पे आते हैं। आइदर और, नाइदर नॉर और। राम और Hari must do his work, their work नहीं। राम एंड हरि यदि होता तो एक बार देयर की बात हो सकती थी, लेकिन यहां तो राम और Hari must do their his work. Either Sita or Geeta forgot to take her parcel. Either Sita or Geeta forgot to take their books, forgot to take her book. Their नहीं होगा। आइदर सीता और, या तो सीता भूल गई या गीता भूल गई अपनी किताब ले जाना। एक भूला है, भूलने वाला कोई एक है, उसमें संभावना एक की है क्योंकि किताब एक रखी है, तो एक वचन ही होगा। और एक वचन में क्या होगा? देयर नहीं आएगा, बहुवचन नहीं होगा, हर होगा, क्योंकि वो लड़की है, एक वचन है, तो इसलिए हर होगा। आइदर सीता और Geeta have forgotten her books. Neither Abdul nor Karim has done his work. Neither Abdul nor Karim has done his work. Has done his work. क्यों हिज क्यों हुआ? हिज क्या है? एक वचन। हिज सर्वनाम है, एक वचन है और पुल्लिंग है। His pulling के लिए होता है, स्त्रीलिंग के लिए क्या होता है? हर। तो एक वचन पुल्लिंग, करीम एक वचन है पुल्लिंग है, अब्दुल एक वचन है पुल्लिंग है, और बोला क्या जा रहा है? ना तो अब्दुल आएगा ना तो करीम आएगा। Neither Abdul nor Karim will come. ना अब्दुल आएगा ना करीम आएगा। और यहाँ पे neither Abdul nor Karim has done his work. ना अब्दुल ने अपना काम किया है ना करीम ने अपना काम किया है। हम ये नहीं कह रहे हैं दोनों ने अपना काम नहीं किया, हम जोर देने के लिए कह रहे हैं ना इसने ना उसने, तो एक वचन हुआ।
अब अगला, तो ये बड़ा अच्छा उपयोग है, नाइदर नॉर, आइदर और और और। जब एक वचन, जब एक बहुवचन हो और एक एक वचन संज्ञा हो और और या नॉर से जुड़ा हो तो सर्वनाम क्या होगा? बहुवचन होगा। अभी तक हमने जो पढ़ा उसमें क्या देखा? करीम एक वचन है, अब्दुल एक वचन है, सीता एक वचन है, गीता एक वचन है, राम एक वचन है, हरि एक वचन है। तो आइदर और एक वचन चलेगा और उसके बाद हिज आएगा या हर आएगा सर्वनाम में। लेकिन यदि एक एक वचन है और दूसरा बहुवचन है और आइदर और नाइदर नॉर से हो तो फिर बहुवचन जोड़ा जाएगा। सर्वनाम क्या होगा? बहुवचन। आइदर मैनेजर और his his servants, either manager और his servants did not do their duty. Their, their किसके लिए हो सकता है उपयोग? सर्वेंट्स, सर्वेंट्स बहुवचन है। और मैंने आपको बताया एक वचन और बहुवचन यदि और आइदर नाइदर नॉर से जुड़े हैं तो बहुवचन सर्वनाम होगा। सर्वनाम क्या होगा? बहुवचन होगा। बिल्कुल सही। Any doubt? It will be plural.